नमस्कार मैं आसी स्पाठा का आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने परिवार परिक्षा प्लस में इमर्स विद्धाले में जो आपकी वेकेंसी आई है उनमें से सबसे जादे अगर हम बात करें नॉन टीचिंग पोस्ट में वो है आपके JSA की भरती इसमें 769 पद पर आपके भरती निकाली गई है तो जो बच्चे किसी कारणवस अगर KVS में NVS में JSA में एक दू नमबर से रुख गए होंगे वो अपने तयारी जारी रखे क्योंकि सेम पैटन पर आपकी ये भी भरती जो है निकाली गई है तो इस सुनारा मौका है लेकिन अंतर आपका ऐसा है कुछ की जो KVS था वो निगेटिव मार्किंग उसमें नहीं थी लेकिन इस भरती में आपकी सबसे बड़ी बात है कि एक्जाम में निगेटिव मार्किंग होगा और आपका स्लेबस क्या है कौन कौन इस फॉर्म को भर सकता है J चाहिए एक्जाम का पैटन क्या है ठीक है यह सब ही चीजे में आपको बताऊंगा एक एक करके तो जो लोग EMRS के बैच से जुड़ना चाहते हैं JSA के बैच से काफी बच्चों ने फोन करके बोला कि सर इसका बैच कब से स्टार्ट होगा तो इसकी क्लासे जो है एक जुल एक परिक्षाक डॉअरी से भी आप जैना ड्सकते हैं हमारी वैपसाइड जो है परिक्षाप्लस अब अल्ट प्रिक्षाव प्रिक्षाव प्लस में अप प Пरिक्षाव से आप परिक्षाव प्लस पmost या प्लेंगे करें नर से आप बैचे जो है ले सकते हैं ठीक है यह मात्र 552 प्लस जी असिटी है almost 699 में आपको ये बैच मिल जाएगा ठीक है चलिए तो अब हम लोग यहाँ पर eligibility की कौन-कौन form भर सकता है JSA का उसके बारे में मैं आपको बता दे रहाँ कि JSA के जो है वो 769 पद है ठीक ठाक post है आप देखा जाए तो salary जो level 2 की है यहाँ पर आपका 19,900 बेसिक बनेगा और इस पर 42% आपको DA मिलेगा ठीक है उसके बाद से आपका जो है और भी alliances मिलेंगे तो alliances मिलने के बाद enhanced salary आपकी 28 मलब 29 से 31,000 तक जाती है तो मैंने एक 30,000 का ले लिया है almost enhanced salary आपको 30,000 इसमें मिलेगी यह ध्यान रखिएगा तो ठीक ठाक salary भी है residential school है तो आपका रहने का बेवस्ताज होगा वो वहीं पर होगा अगली बार है age क्या लगेगा कितने उम्र वाले लोग भर सकते हैं तो यहां minimum age नहीं दिया गया जिस age में आप class 12 qualify कर जाओ बाकी maximum age बोला गया है कि आपका 30 साल से जादे नहीं होना चाहिए ठीक है और SC, ST, OBC में जो relaxation central government देती है जैसे SC को relaxation दीनता है 5 साल को SC और ST वाले को और OBC को age relaxation जो मिलता है वो 3 साल का मिलता है तो यह age relaxation होना चाहिए ठीक है बाकी आपका अगर हम बात करें जो EMRS के करमचारी होंगे एकलब विद्धाले के पहले के करमचारी है उनके लिए upper age जो है वो 55 साल कर दिया गया है यह ध्यान रखिएगा ठीक है इनका age 55 साल है अब education की बात करें कि कि इतना पढ़ाई लिखाई चाहिए आपको जैसे बनने के लिए तो पढ़ाई आप किसे बारत चाहिए मतलब class 12 आप किसी भी स्ट्रीम से पास हो कोई भी नहीं नहीं साइंस इससे मतलब नहीं है आप पास किसी भी स्ट्रीम से बस यह होना चाहिए और आपके पास एक skill test skill knowledge होना चाहिए कौन सा skill knowledge आपकी typing आनी तो इसकी speed आपका 30 word per minute होना चाहिए यह speed मागा गया है यह ध्यान रखिएगा दोनों में से कोई एक आप type कर सकते हैं यह ध्यान रखिएगा अब आता है कि सरजी हिंदी के लिए font क्या होगा तो हिंदी के लिए font आपका mangal in script होगा यह ध्यान रखिएगा क्योंकि central में यही चला है अभी आपका हम बात करें किसका जो अभी आपका exam KVS का हुआ उसमें भी आपके skill test में mangal in script यह चला है तो हिंदी वाले अगर हिंदी भी typing दोनों में से कोई एक देना है दोनों नहीं देना है ठीक है और लगा हुआ है साफ साफ आप पढ़ सकते हो ठीक अगला जो ह आपका कि exam pattern क्या होगा तो इसमें देखिए पहला जो पार्ट है इसमें reasoning ability पूछेगा आपसे मलब reasoning 20 प्रस्न पूछेगा 20 नंबर का होगा क्वांट जो होगा वह भी आपका मतलम मैत जो होगा यह वह भी आपका 20 प्रस्न 20 नंबर का होगा आपको यह चीज़े दिख रहे होंगी ठीक है यहां पर आपको दिख रहा होगा सब कुछ की नहीं दिख रहा है कि clear नहीं होगा यह सब मैंने बता दिया age कितना है 30 साल तक क बता है तो यह सब आपको यहां पर देख लिए जेनरल अवेर्नेस जो है आपका वह आपका 30 मार्क्स का 30 कोश्चन होंगे 30 मार्क्स का होगा अब यहां पर कंप्यूटर जो ऑपरेशन बोला गया है यह भी आपके 30 प्रस्न होंगे और 30 नंबर के होंगे तो आप देख रहे हैं कि syllabus आपका बहुत well defined किया गया total 130 प्रसना है और धाई घंटे का paper होगा अब एक बात KVS से इसमें क्या अंतर है कि वहाँ पे आपका negative marking नहीं था लेकिन अगर हम बात करें यहाँ पर तो यहाँ साब साब बिला है one mark cell be awarded to every correct answer and 0.25 cell be deducted for every incorrect answer मतलब negative आपका कितना है one by fourth है ठीक है यह ध्यान दखिएगा उसके बाद से जब आपका यह हो जाएगा तो try writing test will be assessed on PC personal computer only ठीक है यह ध्यान दखिएगा 50 mark की आपकी typing होगी और उस 50 marks के typing qualifying है वो number पर depend करता है यहाँ पर ध्यान दखिएगा आपका 20 number आपको secure करना है उसमें से ठीक है उसका detail आपका जब typing होगा तब दे दिया जाएगा और typing के लिए एक पर तीन लोगों को बुलाया जाएगा तीन गुना है student बुलाये जाएगे यह ध्यान रखिएगा तो 20 number लेना आपका अनिवार है क्वालिफाइं बाकी आपकी speed तो रहेगी है जो speed मांगा है वो तो count होगा लेकिन उसमें कुछ number भी होगे कि आपको इतना करते हो तो इतना number मिलेगा वो typing detail आपका exam के बाद clear किया जाएगा दिया जाएगा इंके दुआरा ठीक है यह ध्यान रखिए वागल negative marking है कई बच्चे पूछ रहे थे तो negative marking आपका इस exam में है अब हम आते हैं कि syllabus क्या है इसका तो syllabus भी पूरा well defined है इससे बाहर आपका प्रस्न नहीं आएगा तो आपको जितना topic दिया बस उतना ही पढ़ना है दुनिया वर की topic नहीं पढ़ना है जैसे puzzle आपको पढ़ लेना है sitting arrangement linear circular पढ़ लेना है यहाँ से प्रस्न आएगा तो अच्छा source यहीं रहेगा कि जो SSC है उनसे आप कर सकते हैं उनकी जो previous question है बाकी जो हमारे साथ बैस से जुड़ेगा उसको proper A to Z क्या करना है कैसे करना है हम सब कुछ provide कर आएंगे अब data sufficiency काफी exam हों नहीं पूछा जाता है लेकिन यहाँ पे exam में पूछेगा क्योंकि जो अच्छे खास exam होते है न वहाँ पर reasoning में कहीं data sufficiency पूछा जाता है तो यहाँ यह पूछेगा यह ध्यान लखिएगा यह मारस में statement based question रहेगा अच्छा खासा one-one reasoning जैसे statement, conclusion, argument यह वाले portion आपके रहेंगे फिर inequality यह भी आपका देखो बैंकों में पूछा जाता है कहीं भी यह ऐसे exam में नहीं पूछा जाता है इसके question जो है लेकिन puzzle, data sufficiency, inequality यह सब पूछ रहा है blood relation, sequences, series मतलब series आपसे पूरा पूछेगा direction test आपका है assertion and reason पूछेगा और when diagram पूछेगा when diagram बोल दिया तो आपका when diagram में सब कुछ आ जाता है आपका when diagram में जो है कुछ mathematical operation वाले भी when diagram आ जाते हैं और कुछ diagram basis पर जो होता है वो आपका आ जाता है आपका होगे सर silogs नहीं पूछेगा तो silogs यहां नहीं दिया गया है तिसलिए chances कम हैं और भी जो chapter आपके नहीं दिये गए है तो उसे पढ़ने की हमें ज़रूरत नहीं है जितना बोला है कि distance direction series when और assertion reason जो है वो आपका statement based यह भी होता है assertion reason तो इसको हमें पढ़ना है यह ध्यान रखिएगा तो इसका बाकी exam से नया reasoning का syllabus है बाकी math का syllabus almost इसमें advanced नहीं है पूरा का पूरा arithmetic वाला portion है तो यह general हर exam में जितना पूछा जाता है उतना है लेकिन reasoning को अलग किया गया है बाकी हों exam में general सा reasoning आता था लेकिन यहाँ फिर थोड़ा reasoning के syllabus में changes आपको देखने को मिलेंगे और अच्छे प्रस्ण जो इसा topic डाला है यह यही कह रहा है चीक चीक के कि reasoning के प्रस्ण अच्छे बनेंगे और लेंदी बनेंगे क्योंकि जब पजल हुआ sitting arrangement, data sufficiency यह तीनों topic अपने आप में लेंदी होते हैं यह ध्यान रखिएगा ठीक है और यहाँ पर एक portion और जो extra दे दिया आपका जो maximum exam में नहीं रहता है वो DI का दे दिया मतलब SSE का जो आप part देखोगे SSE में थोड़ा सा geometry वाला भी portion दाता है लेकिन वहाँ पर आपको यह geometry से relaxation है arithmetic के साथ ही आपका DI दे दिया क्योंकि DI में आपका इन सभी का कहीना कही रोल है जैसे आप profit loss हो गया ratio proportion हो गया यह जो आप पढ़ोगे ना तो उसका implication implementation है आपका DI में करना होगा तो यह चीज़े आप कर सकते हो यह धान रखिएगा स्टेटिक जीके ठीक है स्टेटिक जीके आपसे पूछेगा और करेंट अफेयर विदे स्पेसल इंफेसिस इन दा फिल्ड आफ एजुकेशन मनलब जो जेनर नॉलेज और करेंट अफेयर होंगे उनका जो होगा मैली एजुकेशन पे इंफेक करके एक तरह से प्रश्निक के कोश्चन्स आपके जो कोश्चन्स होंगे वो जादे सर एजुकेशन रिलेटेड होंगे यह कहने का मतलब है इनका तो आपको ऐसा नहीं है स्टेटिक जीके में सब कुछ पढ़ना है लेकिन एजुकेशन पे थोड़ा सा पॉलिसी पे जादे जोड़ देना है खास कर जो सेंट्रल की एजुकेशन से रिलेटेड पॉलिसी है जो खास कर स्टी के लिए जो एजुकेशन की पॉलिसी आती है उन पे जादे इंपेक करना क्योंकि ये इमारस विद्धाले ये ध्यान रखेगा जिन्दल हिंदी आपकी वही है संधी समास विलोम सब्द पर्यावाची सब्द असमान शुद्धियां वाक्योंसों के लिए एक सब्द मोहरे लोकंतिया पठित गध्यांस इसमें पढने का अगर हम बात करें तो संधी और समास है बाकी विलोम पर्यवाची तो आपको रटने वाली चीज है असुद्धियां है वाक्यांस के लिए एक सब्द मोहरे ये भी रटने वाला है गध्यांस का आप प्रेक्टिस कर ले जाओगे बस इतना हिंदी एकदम आपका आसान है एकदम आसान दिया गया असले बस इंग्लिस की बात करें तो यहां वर्व टेंस वाइस सब्जेक्ट वर्व एग्रिमेंट आर्टिकल्स कंप्रिहेंशन फिल इन द ब्लैंक्स एडवर्व, एरर टेरेक्शन, संटेंस, रियारेंजमेंट, अंसीन पैसेज भी आपका है यहां पर वोकेब्स आपका है एंट्रोन, सिननोम, ग्रामार, इडियम्स और फ्रेज्स मतलब सब कुछ कवर किया गया है, ठीक है यहां पर ध्यान रखिएगा कि यहां जो है वर्व, टेंस, यह दिया गया है, एडवर्व दिया गया है लेकिन बाकी आपका जो नाउन हो गया, प्रनाउन हो गया, इन सब के बारे में यहां पर एक लिख दिया है grammar जाते जाते लिख दिया कि grammar यहां पर तो यह ध्यान रखिएगा तो सब कुछ आ जाएगा कुछ भी छोड़ना नहीं है आपको यह ध्यान रखिएगा तो जहां जहां point किया है उन उनको तो अच्छे से आपको परना है बाकी आपको basic सा सब कुछ देख लेना है फिर आता है आपको computer operation इसमें कैसे प्रशन आएंगे कैसे आपका detail होगा तो अभी जो different exam देखा गया तो किसी जैसे KVS वाले exam में जो आपका अगर हम बात करें return वाला exam हुआ था GSA का उसमें आपका CBSC ने question दिया था question CBSC तो आसान से question थे उसके बहुत tough नहीं बनाया गया था लेकिन अगर उसका CPT test होता है उसमें question out of syllabus दिया गया था तो वो question tough थे ठीक है और उसको कहींने कहीं CBSC ने वो आपका कहीं CBSC ने दिया था या आपका जो है जो agency करा रही थी उसपर दिया गया उसका कोई clarification नहीं है लेकिन अभी इसको आपका सब कुछ कराने वाला NESTS वाला जो है यह आपकी पूरी जो है command का सब पूरा content जो होगा वो NESTS का होगा बाकी NTA जो है वो data handling की काम करेगे student की यह थ्यान रखिएगा तो यहां पर आपसे जैसे आपका topic दिया है fundamental of computer system तो यह आपका fundamental आपको अच्छे से पढ़ना है फिर basics of operating systems operating system के basics को पढ़ना है detail में नहीं जाना है साब साब बोला गया जहां detail होगा MS office पढ़ना है ना कि कोई और office पढ़ना है अब दूसरा question पूछ दे तो भाई वह गलत है लेकिन MS office बोला तो MS office आपको पढ़ना है office में word, excel, power point यह आपको आ जाता है यह आपको ध्यान से पढ़ना है keyboard के shortcuts याद करना है, their uses यह याद करने वाली चीज़ है पूरी की पूरी important computer terms आपको याद करना है EP ROM, P ROM यह सब जो full form होते हैं कासकर जो abbreviations होते हैं, एक तरह से उसको term आपको याद करना है फिर computer, एक अच्छा part आपका यह क्या है computer network इसने लिख दिया, तो यह यहाँ से प्रस्ण अच्छा बन सकता है tough बन सकता है, बहुत सी चीज़े पूछी जा सकती है network अपने आप में बढ़ा है, लेकिन आपको summarize करके पढ़ना है बहुत detailing भी नहीं जाना है, cyber security और internet करता है, cyber security यहाँ पर हमें थोड़ा सा cyber law के बारे में भी पढ़ना पड़ेगा कि क्या क्या कानून होते हैं, अगर कोई आपके जो system है, उससे related कोई आपका system hack करता है आप कोई ऐसे काम करते हों, जो कहीं न कहीं अपराद है, तो वो किस दायरे की अंतरगत आएगा, तो हमें कुछ laws भी देखने होंगे, फिर internet है, internet के uses क्या है, internet का विस्कार कैसे हुआ, क्या क्या ब्राउजर कौन कौन से हैं, यही question अभी देखने को मिला था जो exam हुए थी, जैसे में, main exam में, तो वो उन सब में प्रशन, इन ही सब जीस दो बनता है, तो जैसे होगा, वैसे आपको पूरा बैच में महीं आपको computer पढ़ाऊंगा, और बहुत बिधुवत तरीके से, अभी जितने exam recent में NTA के द्वारा conduct कराए गया है, उनका मेरे पास पूरा बेवरो ह हो गया कि कैसे उन्होंने CPT में अभी tough questions डाला था, लेकिन जो KVS का main था, आपका एक तरह से बोला जाए exam था, जैसे का, उनमें level ठीक ठाक था, लेकिन CPT अलग चीज हो गई थी, इस वज़ए से वहाँ पर क्योंकि उसके topic भी अलग से बनाया गया थे, लेकिन वो out of range भी जाके question उसमें बनाया गया था, तो उन सब चीजों को मैं परहाते समय ही आपके साथ discuss करूँगा, कि कैसे कैसे प्रशन आपके बनाये गए हैं किन-किन topicों से, ठीक है, तो ऐसा यहाँ पर topic नहीं mention किया गया है, कुछ SSOS आपको नहीं पढ़ना है, सिधे office आपको पढ़ना है तो यह ध्यान रखिएगा, तो जो आपका syllabus है, उसी से dedicated हम चीजों को करेंगे, और उमीद है कि आपका paper भी ECK quality बनाया जाएगा, कोई दिक्तत, कोई समस्या है, अगर आपको तो आप video के comment में बता सकते हैं, कि सर हमें syllabus में कोई चीज समझ में नहीं आ रहा है, कैसे आपको course जो आइन करना अगर वो नहीं समझ पा रहे हो, तो जो नंबर है हमारे यहां का, उस नंबर पे आप call करके, जो है बात कर सकते हैं, 945000-6007 इस पर और 9969, छीक है, इन पे आप contact करके, आप बात कर सकते हैं, कि सर कैसे course को लेना है, एक चारिक से आपके classes, regular basis पर according to the time table, स्टार 16 days के बाद आपका हो जाएगा, after 16 days का target ही हमारा batch भी आपका, 60 दिन के लिए ही बनाया गया है, यह हम मान के चलना है, क्योंकि EMRS में अब विद्याले open हो रहे हैं, समय एकदम नहीं मिलेगा, इनका है कि अंतिम दिसंबर तक appointment दे के सब कुछ खतम कर दिया जा, क्योंकि विद प्रिशा प्लस आप इंस्ट्राल कर लें, कोर्स से जुड़ जाए, यह classes आपकी एक तरिक से continue हो जाएगी, अगर किसी को समस्या दिक्कत जो भी होगा, वो अपना comment में जरूर बताएगा, हम पूरी courses करेंगे कि आपके समस्याओं का समधान किया जाए, चलिए इसी के साथ, मैं आप सभी से विदा लेता हूँ, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद,